हाय दोस्तों, कैसे आप लोग? और ठंड बहुत ज़्यादा पड़ रही है और ये ठंड हार्ट पेशेंट्स के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं होती और ये हम हमेशा बोलते रहते हैं कि ठंड से बच के रहें हार्ट पेशेंट। और कल की जो खबर आ रही है बहुत ही चौंकाने वाली और बहुत ही डरावनी खबर है। हालांकि मैं डर तो नहीं फैलाना चाहता हूँ, लेकिन ये खबर है कानपुर से, उत्तर प्रदेश के कानपुर से, जहाँ पे एक ही रात में 25 लोगों की डेथ हुई है हार्ट अटैक या ब्रेन स्ट्रोक से। सोचिए, एक ही रात में 700 के ऊपर पेशेंट एडमिट होते हैं एक बड़े हॉस्पिटल में, जिसमें से 40 गंभीर अवस्था में थे, जिसमें से और 25 लोगों की डेथ भी हो गई और उसमें से आधे से ज़्यादा ऐसे लोग थे जो हॉस्पिटल पहुंच ही नहीं पाए, यानी कि ब्रॉड डेड आए। वो पहले ही मर चुके थे हॉस्पिटल में पहुंचने से पहले। ठंड में, और क्योंकि ठंड बहुत कड़ाके की ठंड पड़ रही है, तो इस समय ये हार्ट पेशेंट के लिए या जिनको बीपी है, शुगर है, उन लोगों के लिए ये मौसम बिल्कुल भी ठीक नहीं है। तो करें क्या, करना क्या, और ऐसा क्यों होता है? बॉडी ठंडी होती है, हार्ट को ज़्यादा काम करना पड़ता है, एक्सरसाइज ज़्यादा करनी पड़ती है, और साथ में ठंड की वजह से आपकी ब्लड वेसल्स कंस्ट्रिक्ट कर जाते हैं, सिकुड़ जाते हैं, जिससे बीपी बढ़ जाता है। तो इन दोनों वजह से आपको आपको नहीं, पेशेंट को हार्ट अटैक होने का खतरा ज़्यादा होता है। इसलिए करें क्या, करना यही है कि जिनकी उम्र साठ साल से ऊपर है वो एक तो ठंड से, ठंड में बिल्कुल भी बाहर ना निकलें। कोशिश करें कि अपने बड़े बुजुर्गों को घर के अंदर ही रखें। मैं सच बताऊं, मेरे पिछला वीडियो अगर आप देखेंगे जिसमें मैंने बोला था covid से ज़्यादा खतरनाक ठंड ऐसी तैसी करने वाली है आने वाले कुछ दिनों में। आप मेरा वीडियो देख लेंगे, हफ्ता दस दिन पुराना या पंद्रह दिन पहले का होगा, जिसमें मैंने बोला था कि ठंड आपको ज़्यादा नुकसान करेगी covid से, बल्कि ठंड से covid कम फैलेगा क्योंकि लोग निकलेंगे नहीं। और मैं अभी भी बोलूँगा कि अपने बड़े बुजुर्गों को और जिनको कोमॉर्बिड कंडीशन है, जिनकी कंडीशन थोड़ी ठीक नहीं है, जिनके बीपी हाई है, घर से बाहर ना निकलें। लेकिन घर के अंदर थोड़ी बहुत एक्सरसाइज अपने हार्ट को एक्टिव रखने के लिए जरूर करते रहें। आधा घंटा एक्सरसाइज घर के अंदर ही करें। घर के अंदर ही आप वॉक कर सकते हैं, चक्कर लगा लो पचास साठ सौ चक्कर जितने भी लगाने घर के अंदर करें। और अपने सर पे ज़रूर टोपी टोपी जो भी मफलर वगैरह लपेट के रहें और हीटर वीटर का यूज़ करें। और मेन तो हो गया ठंड से कैसे बचना है वो आपको पता है। दूसरा, ड्रिंक व्रिंक अल्कोहल का जितना कोशिश करें इसको अवॉइड करें। स्मोकिंग वगैरह तो वो पता ही है आपको सबको, लेकिन ड्रिंक का भी इस्तेमाल ना करें। पानी खूब पिएं और थोड़ा गर्म पानी पिएं, ठीक है। स्टीम वगैरह लेते रहें, बॉडी को थोड़ा गर्म रखें और थोड़ा सा अगर ड्राई फ्रूट्स वगैरह भी खाते रहेंगे, चार पाँच बादाम रोज के, वो भी अच्छी बात है। तो कुल मिला के, और ये भी देखा गया कि अर्ली मॉर्निंग में ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं, हार्ट अटैक अर्ली मॉर्निंग में ज़्यादा होते हैं। हालांकि इस पर रिसर्च चल रही है कि ऐसा क्यों होता है, अर्ली मॉर्निंग में ही ऐसा क्यों होता है। कुल मिला के, और बीपी की दवाई कोशिश करें कि रात को लें तो ज़्यादा अच्छा, क्योंकि ये जो सुबह के समय बीपी बढ़ते हैं उस समय बहुत सारे, क्योंकि एक आज मान लो आपने दिन में मेडिसिन ली, उसका असर रात के बारह एक दो बजे तक अगर ख़त्म हो गया तो फिर अर्ली मॉर्निंग में वैसे भी प्रॉब्लम ज़्यादा होती है। तो इसलिए हम बोलते हैं कि एक तो अर्ली मॉर्निंग में वैसे जो प्रॉब्लम ज़्यादा होती है, तो इसीलिए जो बीपी की मेडिसिन है उसको इवनिंग में ले, शाम को ले, बेटर होगा। और बीपी बहुत फ्रीक्वेंट चेक करते रहें, क्योंकि बीपी का बढ़ना बहुत खतरनाक होता है इस मौसम में। तो जिनको ब्लड प्रेशर है, आप अपने घर में अगर बीपी इंस्ट्रूमेंट नहीं है तो बीपी इंस्ट्रूमेंट खरीद लें, रेगुलर बीपी चेक करें दिन में तीन या चार बार, और सुबह खाली पेट जरूर चेक करें अपना उठते ही, और चाय वाय पीने से पहले चेक करें, चाय पीने के बाद चेक ना करें, और आराम से चेक करें लेट के, और आपका इंस्ट्रूमेंट आपके हार्ट के लेवल पे होना चाहिए। उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बना रखी कि बीपी सही ढंग से कैसे चेक करना है। कुछ बातों का ख्याल करें, और मेन है कि ठंड से बचना पड़ेगा आपको। और नो डाउट ये इतने सारे लोगों की डेथ बहुत ही अलार्मिंग है। और ऊपर से एक अभी कल आरएमएल हॉस्पिटल में एक रेजिडेंट डॉक्टर की, जिनकी उम्र हार्डली इकतीस बत्तीस साल थी, उनकी सडन हार्ट अटैक से डेथ हुई है। तो ये कहीं ना कहीं covid से रिलेटेड है, और लोग कहेंगे वैक्सीन से है, जो भी है, लेकिन कुल मिला के इस covid ने डायरेक्टली इनडायरेक्टली हमारी हेल्थ पे बहुत बुरा असर डाला है, जिसकी लोग कल्पना भी नहीं कर सकते। आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, बार बार बोल रहा हूँ, ये वो टाइम नहीं रहा है। अब तो मुझे लगता है कि नेशनल हार्ट सेविंग प्रोग्राम बनाना पड़ेगा कि कैसे लोगों के हार्ट को बचाया जाए, कैसे, और कहीं जहाँ सडन डेथ हो रही है वहाँ पे पेसमेकर का काम होता है कि पेसमेकर काम नहीं कर रहा, तो उसका तो कुछ अभी तक किसी को तोड़ ही नहीं है किसी के पास कि अचानक कोई कोलैप्स कर जाए तो उसका क्या करें, क्यों हो रहा है, क्यों ऐसे एरिथमिया हो रहे हैं, क्यों सडन कार्डियक डेथ हो रही है, पता ही नहीं। अपने रूटीन चेकअप कराते रहिएगा, अपना रेगुलर बीपी पल्स वगैरह चेक करते रहिएगा, और हेल्दी लाइफस्टाइल रखें। और इस समय ठंड में मैं सिर्फ ये बोलूँगा कि अर्ली मॉर्निंग में उठ के, बड़े सारे बुजुर्ग लोग अर्ली मॉर्निंग में उठ जाते हैं, नहाना भी शुरू कर देते हैं, कोई कपड़े धोना शुरू कर देता है, वो आदतें पड़ी हुई पुरानी, बच्चों की सुनते नहीं है, तो मत करें प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, ऐसा मत करें, ठीक है। घर के अंदर बैठ के जो मर्जी करो, ठीक है। और आप लोगों को भी अपने बुजुर्गों को समझाना पड़ेगा। और वैसे तो बुजुर्ग क्या और यंग क्या, काफ़ी लोग जा रहे हैं, यंग पेशेंट भी जा रहे हैं, तो रेगुलर हार्ट अपने जो भी लिपिड प्रोफाइल है, बाकी टेस्ट हैं, रूटीन टेस्ट कराते रहिएगा। और अगर आपको कुछ भी डाउट लगता है, अपना बीपी जरूर कंट्रोल रखें, शुगर जरूर कंट्रोल रखें, कोलेस्ट्रॉल जरूर कंट्रोल रखें। जो रिस्क फैक्टर है उनको तो कंट्रोल रखो, बाकी तो जो होगा देखा जाएगा, ठीक है। लाइफ थोड़ी एक्टिव रखें, योगा मेडिटेशन वॉक करते रहें, लेकिन हाँ ठंड से बचना है। और आने वाले अभी हफ्ता दस दिन तो ठंड में अभी आपको कोई वो मिलेगी नहीं, जितनी ठंड बढ़ेगी उतनी हार्ट और ब्रेन स्ट्रोक के पेशेंट और बढ़ेंगे। तो ये अलार्मिंग है। और एक ही रात में 25 लोगों की जान चले जाना, वो भी एक ही शहर में, सिर्फ क्लॉटिंग की वजह से, नो डाउट डराने वाली खबर है। लेकिन आपको डरना नहीं है, आपको सिर्फ अपनी हेल्थ को कैसे ठीक रखना है, अपने एडिक्शंस बंद करने हैं और मेहनत करनी है। और सोचिए कि हेल्थ ही प्रायोरिटी होनी चाहिए और कुछ नहीं। सबसे ऊपर हेल्थ को रखो, बाकी चीज़ें सबसे नीचे, ठीक है। Thank you very much. आपका अपना डॉक्टर नवनीत कालरा। बाय।